आज बनने वाली है एक बहुत ही टेस्टी ऐसी recipe जिसे आप breakfast, लंच या डिनर किसी के लिए भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और साथ में हम बनाने वाले हैं एक डिलीशियस चटनी। तो ये recipe बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए आधा कप पोहा। पोहा को एक बोल में डाल दिया है और इसमें आप डालेंगे पानी और बहुत अच्छे से आप पोहा को वॉश करेंगे। देखिए, पानी कितना ज़्यादा क्लाउडी हो गया है। पोहा में जो भी गंदगी है ना, वो इस तरीके से निकल जाएगी। इस पानी को फेंक दें, दो से तीन बार पोहा को अच्छे से धो लें। पोहा को धोने के बाद अब आपको क्या करना है, इसमें दो तीन चम्मच डाल देना है पानी और इसे दस मिनट के लिए साइड में रख देना है। दस मिनट के अंदर ये पोहा बहुत अच्छे से फूल जाएगा। तो जब तक हमारा पोहा अच्छे से फूल रहा है, तब तक हम एक बहुत ही बढ़िया सी चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर चटनी बनाने के लिए आपको चाहिए एक मिक्सी का जार। इसमें आप डाल दें दो टमाटर। टमाटर को रफली कट करके डाला है। एक प्याज डाल दें, प्याज को भी रफली कट करके डाला है। इसमें डाल दें दो इंच अदरक और इसमें आप डाल दें चार पाँच लहसुन की कलियाँ।
अब यहाँ पर आप इसमें डालें आधा चम्मच नमक, एक चम्मच इसमें डाल दें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे चटनी में कलर अच्छा आता है। इसमें डाल दें थोड़ा सा पानी, जार का ढक्कन बंद करें और चटनी को आप पीस कर तैयार करें।
तो यहाँ पर हमने चटनी को पीस कर कर लिया है तैयार। कलर देखिए कितना बढ़िया आया है और चटनी की थिकनेस भी बहुत ही बढ़िया आई है। अब आपको क्या करना है, इस चटनी में तड़का लगाना है। तो यहाँ गैस पर मैंने रख दिया है एक पैन, इसमें डाल दें आप दो तीन चम्मच सरसों का तेल। अगर इस चटनी को ज़्यादा दिन स्टोर करना चाहते हैं तो तेल थोड़ा ज़्यादा डालें। अब जब तेल गर्म हो गया तो आधा चम्मच जीरा डाला, एक चौथाई चम्मच हींग डाल दिया। पाँच लहसुन की कलियों को मैंने बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। सभी चीज़ों को आपको मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। जब ये जो लहसुन है ना, इसका कलर चेंज हो जाएगा, ये ब्राउन हो जाएगा, तब आपको इसके अंदर चटनी डालनी है। तो यहाँ पर देखिए हमारा लहसुन जो है भुन चुका है तो हम ये चटनी इसके अंदर डाल देते हैं। और अब आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए आप कुक करेंगे।
अगर आप इस चटनी को वन वीक तक स्टोर करना चाहते हैं तो आपको इसे तब तक कुक करना है जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। लेकिन मैं इसे बस एक दो दिन के लिए ही बना रही हूँ तो मैंने इसे बहुत ज़्यादा देर कुक नहीं किया है। तो यहाँ पर लगभग तीन मिनट के लिए मैंने इसे अच्छे से कुक कर लिया है। इस चटनी से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब चटनी पूरी तरह बन गई है, फ्लेम ऑफ करें और इसे पूरी तरह ठंडा करें। अब यहाँ पर जो पोहा हमने सोक करने के लिए रखा था ये अच्छे से फूल चुका है। ये देखिए अच्छे से मैश हो रहा है। तो आपको क्या करना है, हाथों से इसे बहुत अच्छे से मैश कर लेना है। तो पोहा को मैश कर लिया है, एक डो की तरह ये तैयार हो गया है। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है एक बड़ा बर्तन और इसमें जो आपने पोहा मैश करके रखा है वो आपको डाल देना है। साथ में आप डालें इसमें एक कप गेहूँ का आटा और इसमें आप डाल दें आधा कप बेसन। तो जितना आपने गेहूं का आटा लिया है ना, उसका आधा आपको बेसन लेना है। एक चम्मच मैंने ली है अजवाइन। अजवाइन को हाथों से ऐसे क्रश करके डालेंगे, इसका फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आएगा। आधा चम्मच इसमें डाल दें लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालें हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच इसमें डाल दें नमक और इसमें आप यहाँ पर डाल दें दो चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी जो है उसे हाथों से क्रश करते हुए आपको डालना है। कसूरी मेथी डालने से इसमें एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाएगा और ये जो हमारी recipe है बहुत ही मज़ेदार बनेगी। दो पिंच इसमें हींग डाल दिया और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया। अब आपको इसमें डालना है दो चम्मच गरम तेल। गरम तेल डालने से जो recipe है उसमें अच्छा खस्ता बनाएगा। तो तेल गरम है इसलिए पहले आप इसे स्पून से मिक्स करें और उसके बाद हाथों से इसे अच्छी तरह मिक्स करें और अब आप इसमें ज़रूरत के अनुसार थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और इसका डो लगाकर तैयार करें। तो यहाँ पर जो डो है ना वो बहुत ज़्यादा सख्त या बहुत ज़्यादा soft नहीं लगाना। जिस तरह का डो नॉर्मली आप पूरी के लिए लगाते हैं ना उससे थोड़ा सा soft डो लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डो लगाकर कर लिया है तैयार। और अब ये जो डो है ना इससे आपको छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ के तैयार करनी है। जिस तरह की लोइयाँ आप पूरी के लिए घर में तोड़ते हैं ना बस वैसी ही लोइयाँ आपको इससे बना लेनी है। देखिए अगर आप डेली डेली वही पुराने नाश्ता खाकर बोर हो चुके हैं और घर में सब कुछ चाहते हैं कि कुछ नया स्पेशल बनाया जाए तो ये recipe एकदम परफेक्ट है। इसे आप breakfast में, लंच में, डिनर में किसी में भी ट्राई कर सकते हैं, ये सबको पसंद आएगी। अब यहाँ पर लोइयाँ बनाने के बाद आपको इन्हें बेलना है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लें और इस तरह बेलन से आप इसे बेल लें। इजीली बेल जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो ये देखिए हमने बेल लिया है, एक जैसा बेलें, कहीं से मोटा कहीं से पतला आपको इसे नहीं रखना है। इसी तरह सारी पूरियाँ बेल लें। ये पूरी फ्राई करने के लिए आपको ऑयल अच्छा तेज़ गर्म चाहिए और गैस का फ्लेम आपको मीडियम हाई रखना है। और बस पूरी को ऑयल में डालने के बाद आपको इस तरीके से इसे दबाना है और बस थोड़ी देर इसे सेकने के बाद आप इसे पलट देंगे। और जब पलट कर आप इसे फिर से दबाएंगे ना तो ये एकदम से फूल जाएगी। ये देखिए फूली फूली बहुत ही बढ़िया पूरी हो चुकी है तैयार। तो बस इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह सारी पूरियाँ आप फ्राई करें। तो बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी, बहुत ही फ्लेवरफुल ये पूरियाँ तैयार होंगी। जब आप इन्हें नाश्ता में खाएंगे ना तो सच मानिए आपका पेट भर जाएगा लेकिन आपका मन नहीं भरेगा। बहुत ही मज़ेदार लगते हैं ये पूरियाँ और जो चटनी हमने बनाई है ना उसके साथ तो इसका कॉम्बिनेशन लाजवाब है। तो यहाँ पर पूरियाँ हमने फ्राई कर ली हैं और आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ। ये देखिए अंदर तक बहुत ही बढ़िया सिकी हैं। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और आपको ये चटनी और poori recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक।